एक समय था जब दीपावली पर ग्राहकों के लिए बाजार सजाए जाते थे, त्योहारों पर भारी भीड़ देखी जाती थी, पर अब समय के साथ साथ ये सब कुछ बदल गया है। क्यों, जानने के लिए देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
Diwali यानी रोशनी का त्योहार, बाजारों में रौनक का त्योहार, हर तरफ खुशी और खरीदारी का त्योहार। एक ऐसा त्योहार जिसके लिए अच्छे नक्षत्र में खरीदारी शुभ मानी जाती है और लोग भी जमकर खरीदारी करते हैं और इसके लिए बाजारों में दशहरे से लेकर Diwali तक रौनक बनी रहती है। लेकिन समय के साथ अब लोगों ने खरीदारी का तरीका भी बदल दिया है और इसका सीधा असर पड़ा है बाजार की रौनक पर। अब बाजारों में वो रौनक नहीं रही जो पहले हुआ करती थी और इसका सबसे बड़ा कारण है online shopping. बदलते समय के साथ अब लोग online shopping ज्यादा कर रहे हैं। जो भीड़ बाजारों में होनी चाहिए वो अब कंप्यूटर, मोबाइल और लैपटॉप में व्यस्त है। दीपावली पर online shopping Website से खरीदारी में इजाफा हुआ है। दीपावली नजदीक है लेकिन online shopping ने बाजार को ठपसा कर दिया है। ऑनलाइन व्यापार का फर्क राजधानी जयपुर में भी पड़ रहा है। छोटी काशी कहलाने वाले जयपुर के व्यापारियों के रोजगार पर online shopping के चलते खतरा मंडराने लगा है।
छोटे व्यापारियों के ऊपर जो उसका असर पड़ रहा है वो बहुत बुरा है, क्योंकि एक बार तो आदमी आने वाले टाइम में ऐसा ही होगा कि सब ऑनलाइन ही बिकेगा और जितने भी छोटे व्यापारी हैं उनके लिए कोई ऑप्शन नहीं रह जाएगा धंधे का, अपने काम करने का।
आजकल जो ऑनलाइन का जो क्रेज़ अब बढ़ता जा रहा है, इसकी वजह से कपड़ा ही नहीं और भी जितने भी उद्योग हैं सबके ऊपर भारी संकट आ गया है और इसका काफ़ी नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है। इससे जैसे खुदरा व्यापारी हो या कोई रिटेलर हो, मतलब नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है सब।
अभी पिछले 1.5 से 2 साल के बीच में जो ऑनलाइन ने मोबाइल के व्यापार में जो तेज़ी पकड़ी है, तो उससे हम छोटे व्यापारियों को बहुत इफ़ेक्ट पड़ रहा है, क्योंकि कस्टमर स्टोर पे फ़ोन देखने तो आता है लेकिन परचेस ऑनलाइन करता है और प्राइजेस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है। MOP से भी बहुत कम प्राइजेस में वो लोग सेल कर रहे हैं।
लोगों के लिए online shopping एक आसान तरीका है जिस कारण वो इसे चुन रहे हैं। सिर्फ बटन दबाने भर से आपको आपका पसंदीदा सामान घर बैठे मिल जाता है। दुनिया भर में शुरू हुई इंटरनेट क्रांति अपने चरम पर पहुंच चुकी है। पॉकेट इंटरनेट के इस युग में अब आपका मोबाइल फोन जादुई चिराग की तरह काम करने लगा है।
वैसे अगर नॉर्मली देखा जाए तो जो नॉर्मल जो बिजनेस करते हैं उनको तो इस चीज़ से इफेक्ट पड़ता ही, क्योंकि आप अपन सारी परचेजिंग ऑनलाइन कर लेते हैं तो जो नॉर्मल व्यापारी वगैरह जो भी है बिजनेसमैन है उनका प्रोडक्ट सेल नहीं हो पाता अच्छे से, तो उस चीज़ का प्रॉफिट नहीं उठा पाते हैं।
shopping के लिए तो ये है कि आजकल निकलना बिल्कुल ही बंद हो गया है, क्योंकि हमें ना घर बैठे ही बहुत कम समय में हर प्रोडक्ट मिल जाता है और ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं जो हमें मार्केट में एक जगह नहीं मिल पाती हैं और बहुत कम कीमतों में होती है। इसलिए मैं तो ऑनलाइन ही सारा कुछ लेती हूँ।
आने वाले दिनों में भारतीय बाजार बेहद मुश्किल और परिवर्तन के दौर से गुजरने वाला है। पहले बेहद कड़ी स्पर्धा वाले भारतीय बाजार में अब फ्लिपकार्ट, स्नैपडील और अमेज़न जैसी बड़ी कंपनियां तेजी से ग्राहकों को अपनी ओर आकर्षित कर रही है।
वहीं फ्लिपकार्ट ने दावा किया है कि 6 अक्टूबर को उसने 600 करोड़ रुपए का कारोबार किया, जो कंपनी के पिछले साल के कुल 1 अरब डॉलर के कारोबार के मुकाबले असाधारण है। ऑनलाइन साइट बेहद कम मार्जिन पर काम करती है। कई बार तो अपना वर्चस्व बनाने के लिए कंपनी नुकसान में भी सामान बेचती है। और इन सब के बीच जहां ग्राहक अपने फायदे के लिए इसे चुन रहा है, वहीं आम व्यापारी अपने भविष्य को लेकर चिंतित है, क्योंकि बदलते समय के साथ सब कुछ बदल रहा है और जिनमें से एक है खरीदारी करने का तरीका भी। फर्स्ट इंडिया के लिए जयपुर से जितेश की रिपोर्ट।